दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Theatre of Absurd को। ये वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट्स के लिए, तो इस वीडियो को एंड तक देखना। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ये लिटरेचर में एक बहुत ही फेमस मूवमेंट था और इस मूवमेंट की शुरुआत हुई थी वर्ल्ड वॉर टू के बाद से। शुरू तो पहले ही हो गया था, लेकिन इसको हवा मिली थी वर्ल्ड वॉर टू के बाद से। और इस मूवमेंट पर सबसे ज्यादा काम किया था यूरोपियन राइटर्स ने, खास करके फ्रेंच राइटर्स ने। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इस पर अमेरिकन्स ने इतना ज्यादा नहीं लिखा है, मतलब Theatre of Absurd यानी कि अब्सर्ड नॉवेल्स आपको अमेरिकन्स की थोड़ी कम मिलेगी। कारण क्या है मैं आपको आगे बताऊंगा। सबसे पहले आप एक नाम नोट कर लो, एल्बर्ट कैमू। एल्बर्ट कैमू, इसको कैमस नहीं बोलना, इसको बोलना है कैमू। सबसे पहली बार इन्होंने अब्सर्ड लिटरेचर की बात की थी। इन्होंने एक ऐसे लिखा था, ऐसे का नाम भी आपको नोट कर लेना चाहिए, the myth of Sisyphus. ये एक ऐसे था। इस ऐसे में इन्होंने कहा, human situations is essentially absurd, devoid of purpose. यानी इन्होंने बोला कि इस यूनिवर्स में हर एक इंसान एक एलियन की तरह है, यानी कि वो ये जानता भी नहीं है कि वो इस दुनिया में क्यों है, उसको अपने होने का पर्पस ही नहीं पता, वो एक स्ट्रेंजर की तरह है इस दुनिया में, इस यूनिवर्स में। इसलिए उन्होंने सारी सिचुएशंस को अब्सर्ड नाम दिया, यानी बेतुका। वर्ल्ड वॉर टू में जो हिरोशिमा पर बम, बम गिरा था, लाखों करोड़ों इनोसेंट लोग मारे गए, उसके बाद में तो ये चीज़ साफ हो गई कि ह्यूमन एग्जिस्टेंस पर्पसलेस है। अल्बर्ट कैमू ने सबसे पहली बार अपने ऐसे the myth of Sisyphus में ये अब्सर्ड जैसी कोई बात की थी। लेकिन अगर आपसे सवाल घुमाकर पूछा जाए कि इस टर्म को कॉइन आउट किसने किया था, Theatre of Absurd नाम की टर्म को कॉइन आउट किसने किया था, तो दोस्तों ये एल्बर्ट कैमू ने नहीं किया था, इसको मार्टिन एस्लिन ने किया था कॉइन आउट, मार्टिन एस्लिन ने। इस टाइप के ड्रामाज एंटी प्लॉट होते हैं, यानी ऐसे टाइप के ड्रामाज में कोई कहानी नहीं होती। आप कहानी ढूंढने निकलोगे तो आप मूर्खता कर रहे हो, सबसे बड़ी बात तो। और दूसरी चीज़ ये है, समाज पर सटायर करते हैं ऐसे टाइप के ड्रामाज। ऐसे टाइप के ड्रामाज को लिखकर समाज पर, सोसाइटी पर एक सटायर किया जाता है और इसके अंदर डार्क ह्यूमर का यूज किया जाता है दोस्तों। जैसे आपने एक हॉलीवुड की मूवी देखी होगी जोकर, कुछ वैसे ही कोई भी लॉजिकल बात नहीं होती ऐसे टाइप के ड्रामाज में, सारी की सारी बेतुकी बातें होती हैं। और अगर आपसे पूछा जाए किसी भी एग्जाम में कि ये मूवमेंट Theatre of Absurd किस लिटरेरी मूवमेंट से प्रभावित था, कौन से लिटरेरी मूवमेंट से प्रभावित था, तो दोस्तों एग्जिस्टेंशियलिज्म, एग्जिस्टेंशियलिज्म से प्रभावित था। और वर्ल्ड वॉर टू के बाद से तो इसको हवा मिल गई।
पहले पहले तो इसे यूरोप में लिखा जा रहा था, जैसे फ्रांस जैसे देशों में, लेकिन बाद में ये अमेरिका चला गया और अमेरिकन्स ने भी इस पर काम किया। लेकिन अमेरिका में इतना ज़्यादा फ़ेमस नहीं हो पाया। अमेरिका तक भी ये पहुँचा, इसका कारण था सैमुअल बेकेट का एक प्ले वेटिंग फॉर गॉडो और the birthday party Harold Pinter का। दोस्तों, ये दो प्ले थे जिन्होंने Theatre of Absurd को फ़ेमस किया और तो अमेरिका तक पहुँच गया और कुछ साल तक अमेरिका में सरवाइव कर गया। यानी कि कुछ साल तक राइटर्स ने इस पर काम किया, लेकिन अमेरिका में ये ज़्यादा टाइम तक चल नहीं पाया। अब इसका कारण बताता हूँ क्या था। इसका कारण ये माना जा सकता है कि यूरोपियंस तो भले ही सोच रहे हो कि जापान के हिरोशिमा में बम गिर गया, मासूम लोगों के साथ में बहुत गलत हुआ, कई सारे मासूम लोग मारे गए और इंसान बिना पर्पस के जी रहे हैं। तो ऐसी चीज़ों पर यूरोपियंस तो गौर कर, गौर कर रहे थे, लेकिन अमेरिका में ये सब चीज़ें सोचने का किसी के पास टाइम नहीं था, क्योंकि लोग अमेरिकन ड्रीम में जी रहे थे उस वक्त, कमाने में लगा हुआ था अमेरिका उस वक्त। उनके लिए पैसा कमाना, अच्छी लाइफ जीना, अपने देश की इकोनॉमिक ग्रोथ करना ज़्यादा ज़रूरी था, बजाय कि ये सब सोचने की, Theatre of Absurd को सोचने के। इस वजह से अमेरिका में अमेरिकन ड्रीम सक्सेसफुल हुआ, लेकिन Theatre of Absurd वहां पर ज़्यादा नहीं चला। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए कुछ हेल्पफुल साबित होगी, इससे आपको कुछ नया जानने को मिला होगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।